25 दिसंबर हमारी आज़ादी के संग्राम के एक प्रमुख संग्रामी चंद्र सिंह गढ़वाली का जन्मदिन है। रचनात्मक शिक्षक मंडल उत्तराखंड द्वारा स्कूली बच्चों को आज़ादी के आंदोलन के विभिन्न पहलुओं से अवगत कराए जाने के क्रम में हम वीर चंद्र सिंह गढ़वाली के बारे में विस्तार से जान रहे हैं। यह समस्त जानकारी हम राहुल सांकृत्यायन द्वारा लिखित पुस्तक वीर चंद्र सिंह गढ़वाली से ले रहे हैं। इस क्रम में मैं मुक्ता पाटनी वीर चंद्र सिंह गढ़वाली के प्रथम जेल जीवन का विवरण प्रस्तुत कर रही हूँ। प्रथम जेल जीवन 1930 31 बारह जून 1930 की रात को चंद्र सिंह ने एबटाबाद जेल में प्रवेश किया था। जेल में प्रवेश करने के बाद जेलर अब्दुल गनी ने आकर चंद्र सिंह से कहा, मिस्टर चंद्र सिंह, यहाँ सबकी तलाशी लेने का हुक्म है, आपके पास कोई वैसी चीज़ तो नहीं है? चंद्र सिंह ने कहा, वैसी क्या चीज़ जनाब? जेलर, नहीं नहीं, मेरा मतलब है कोई हथियार, जैसे चाकू, पिस्तौल या जहर जैसी कोई चीज़। चंद्र सिंह ने कहा, मेरे पास एक गीता की पोथी और दस रुपए के सिवा और कुछ नहीं है। अच्छा तो गीता और नोट को यहाँ रख दीजिए और बंगले में जाकर सो जाइए। अंधेरी रात थी, चंद्र सिंह को एक सेल में ले जाया गया। यह कोठरी तीन कदम लंबी, दो कदम चौड़ी थी, जिसमें तीन फीट चौड़ा, साढ़े छः फीट लंबा और डेढ़ फीट ऊंचा एक चबूतरा था, जिसके पास आटा पीसने की चक्की थी। वहाँ एक पानी का घड़ा, एक मूंज की चटाई, दो फटे पुराने कंबल, एक घुटने तक का जांघिया और एक अधभैया कोहनी तक की दो सूती कमीजें, एक लाल टोपी और लोहे का तसला, एक लोहे का कटोरा, एक तसली, एक लंगोट और कोपिन रखी हुई थी। यह सामान चंद्र सिंह के लिए था। जेलर ने इसी कोठरी को बंगला कहा था। चंद्र सिंह को भीतर का जेलर दरवाज़ा बंद करके ताला लगा लालटेन उठाकर चल दिया। चंद्र सिंह ने पुकार कर कहा, जनाब, क्या मैं अंधेरे में पड़ा रहूँगा? हाँ, सुबह तो उजाला हो ही जाएगा, अब आप सो जाइए। गर्मियों के दिन थे, मिट्टी के चबूतरे पर देह पर गड़ने वाले कंबल को बिछाकर ज्यों ही लेटे कि खटमल, पिस्सू, मच्छर, चींटियां और न जाने कौन कौन दूसरे बारीक कीड़े चंद्र सिंह के ऊपर टूट पड़े। इधर सारे शरीर में चिपटे हुए थे, उधर गर्मी को हल्का करने के लिए हवा का नाम भी नहीं था। मच्छर कान के भीतर घुसकर भनभना रहे थे। चंद्र सिंह ने सोचा, उफ, क्या किया जाए। वह लोहे के जंगले के ऊपर खड़े हो गए। थोड़ा ही आगे बरामदे की दीवार थी, जिसकी वजह से कुछ नहीं दिखाई पड़ रहा था। सिर्फ आकाश का एक छोटा सा टुकड़ा और उसमें कुछ तारे चमक रहे थे। पास पड़ोस के बैरकों से कर्कश आवाज आ रही थी। नंबर एक बैरक, पंद्रह कैदी, ताला, जंगला, लालटेन सब ठीक है। आवाज़ पंद्रह पंद्रह मिनट पर रात भर सुनाई देती रही। सुबह के समय रियासत चित्राल के मेहतर के चचा फकीर मोहम्मद खां अपने दो साथियों के लिए लपकते चंद्र सिंह के सेल के सामने खड़े होकर कहने लगे, चंद्र सिंह, सलाम अलैक, शाबाश शाबाश। चंद्र सिंह घबरा गए, यहाँ यह चंद्र सिंह को शाबाशी देने वाला कौन आया? उस वक्त उनसे पहचान नहीं थी, लेकिन पीछे उनसे परिचय हुआ। यह भी पता लगा कि चंद्र सिंह के दूसरे सोलह साथी भी तीन बजे रात को यहीं जेल में पहुँचा दिए गए हैं। साथियों को बेड़ी पहनाने के बाद चंद्र सिंह को बेड़ी पहनाई जाने लगी। जेल के हेडक्वार्टर बड़ा जमादार से यह दृश्य देखा नहीं गया। उसकी आँखों से आंसुओं की धारा बह निकली और बोला, चंद्र सिंह, हमारा कोई बस नहीं, हम आपकी क्या मदद करें? आपने मुसलमानों की जान बचाने के लिए सब कुछ किया, लेकिन आज मैं खुद मुसलमान होकर आपके पैरों में बेड़ी डलवा रहा हूँ। चंद्र सिंह ने कहा, जमादार जी, आप इसे बेड़ी न समझें, यह मर्दों का जेवर है। उस दिन के पैरों में डली बेड़ी पूरे छः साल तक रही और 21 जुलाई 1936 को जब चंद्र सिंह सूजा सरहद से बरेली सेंट्रल जेल में आए, तभी निकाली गई। कुछ दिन चढ़ा, ऑफिस का एक बाबू चंद्र सिंह का जेल टिकट बनाने के लिए और डॉक्टर उनके स्वास्थ्य को देखने और तौलने के लिए आया। बाबू ने चंद्र सिंह की खद्दर की धोती और पगड़ी ले ली, जिन्हें काकुल में सरहद के भाइयों ने भेंट की थी। अपना काम करके वे लोग चले गए। दस बजे के करीब सुपरिटेंडेंट ने आकर चंद्र सिंह की देखभाल की और उनके टिकट पर रोज अठारह सेर गेहूँ पीसने की मशक्कत लिख दी। चंद्र सिंह को कड़ी कैद की गई थी। यह लिखते हुए वह कहने लगा, चंद्र सिंह, अफसोस है कि मैं आपको चक्की पीसने के लिए लिख रहा हूँ और कोठरी में बंद देख रहा हूँ। इसी समय जेलर ने कहा, जवान, इनके लिए रात को जंजीर लगाकर रखने का भी हुक्म आया है। सुपरिटेंडेंट ने कहा, नहीं नहीं, जंजीर मत लगाओ, यह जवान भागने वाला नहीं है। अगर भागने वाला होता तो जेल ही में क्यों आता? जाते वक्त सुपरिटेंडेंट ने फिर चंद्र सिंह से कहा, देखो जवान, बाहर से जब कोई अफसर आए तो चक्की पीसना शुरू कर देना, बाकी समय बैठे रहना। जेलर को भी, देखो यह जवान चक्की नहीं पीसेगा। चंद्र सिंह, जब तक हम हैं, मेरी ओर से आपको कोई तकलीफ नहीं होगी। चंद्र सिंह को यह देखकर बड़ा आश्चर्य हो रहा था कि यह अंग्रेज उनके साथ इतनी मेहरबानी क्यों दिखला रहा है। पीछे उन्हें मालूम हुआ कि यह आयरलैंड का निवासी है। आयरिश लोग अंग्रेजों को अपने देश का शत्रु मानते हैं। दूसरे दिन परेड में सुपरिटेंडेंट आया। चंद्र सिंह ने उससे कहा, जनाब, मुझे अपने साथियों से मिलने की इजाज़त दीजिए। कोई शरारत न करना, तुम्हारे साथी बारी बारी से यहीं आकर मिल जाएँगे। तीसरी बार की परेड में चंद्र सिंह ने पूछा, साहब, हम लोग राजनीतिक कैदी हैं, हमारे पैरों में बेड़ियाँ क्यों डाली गई, हमसे चक्की क्यों पिसवाई जाती है? सुपरिटेंडेंट ने कहा, कोर्ट मार्शल ने आप लोगों को राजनीतिक कैदी नहीं बनाया, आप लोग बी क्लास और राजनीतिक बंदी बनाने के लिए अर्जी दें, मैं खुद सिफारिश कर दूंगा। चंद्र सिंह ने कागज कलम मांगकर इसके बारे में हजारा के डिप्टी कमिश्नर को दरखास्त लिखा। सातवें दिन डिप्टी कमिश्नर का जवाब आया कि मैं आप लोगों को बी क्लास नहीं दे सकता, लेकिन आपकी दरखास्त दो अठारह राग रा के कमांडिंग अफसर के पास भेज रहा हूँ। उसके बाद बटालियन के कर्नल मनोरिंग और एडजुटेंट डॉक्टर जेल में उन्हें देखने के लिए आए।
उनको देखते ही चंद्र सिंह के देह में आग लग गई और वह देखकर क्लास के बारे में सिफारिश करने आए थे। कर्नल ने पूछा, चंद्र सिंह, तुम्हारा क्या हाल है? पलटन से भी अच्छी तरह हूँ। काम क्या कर रहे हो? चक्की पीसना सीख रहा हूँ। खाना कैसा मिलता है? बहुत अच्छा मिलता है। इस पर कर्नल ने कहा, चंद्र सिंह, मैं तुमको अभी छुड़ाकर अपने साथ ले जा सकता हूँ। तुम सिर्फ़ यह बतला दो कि यह बगावत कैसे हुई, तुम लोगों को किसने बरगलाया? चंद्र सिंह ने जवाब दिया, जनाब, सच पूछिए तो यह बगावत सरकार ने खुद हम लोगों से करवाई। हम लोगों को पेशावर शहर में जनसाधारण के ऊपर गोली चलाने के लिए ले जाया गया। वहाँ हज़ारों की भीड़ थी। सिपाहियों को दो दो कदम के फासले पर रहते कांग्रेस के जुलूस के ऊपर घेरा डलवा दिया गया। उस समय हर एक कांग्रेसी ने एक एक सिपाही को देश की बातें समझाई। ऐसी स्थिति में आदमी को अपने देश और कौम का ख्याल आ ही जाता है। फिर कौन ऐसा आदमी होगा जो अपने देश और कौम के ऊपर गोली चलाने के लिए तैयार होगा? कर्नल ने कपड़े उतारने के लिए कहा। चंद्र सिंह ने कमीज उतार दी। वह दांत और आँख देखकर कहने लगा, जवान, अभी तो तुम्हारी तंदुरुस्ती पलटन से भी अच्छी है। चंद्र सिंह ने कहा, क्यों नहीं, कौम की रोटी खाता हूँ। सन 1930-31 में नमक सत्याग्रह जोरों से चल रहा था। सूबा सरहद में भी उसका बड़ा ज़ोर था। डेरा इस्माइल खां के सेंट्रल जेल में 500 से करीब पठान ने चना लेने से इनकार कर दिया। जेल के कर्मचारी मुँह ताकते रह गए। जेलर ने हुक्म दिया कि कारखाना मत खोलो, कैदियों के बैरकों में बंद कर दो। तीन दिन तक ऐसा ही रहा। चौथे दिन सुपरिटेंडेंट गारद लेकर भीतर आया। बैत लगाने के लिए टिकटियाँ भी आ गई। चंद्र सिंह को अस्पताल से बाहर लाने लगे। पठान कैदियों ने अल्लाह अकबर का नारा लगाते ज़ोर से कहना शुरू किया, खबरदार, अगर चंद्र सिंह के ऊपर किसी ने जरा सा हाथ छोड़ा तो अच्छा न होगा। यह कहते वह जंगले के छड़ों को तोड़ने के लिए हिलाने लगे। उसी वक्त गारद को वापस भेज दिया गया। चंद्र सिंह और अब्दुल गफूर खां को बाहर निकाला गया। समझौता हुआ। तीनों नेताओं को सारे जेल में घुमाया गया। उन्होंने कैदियों से कहा कि तुम्हारी मांगें मान ली गई, अब रोटी खाओ। बाहर से आकर एक कमेटी ने शिकायतों की जाँच की थी और कैदियों की मांगें मंजूर की गई। पाँच छः साल सूबा सरहद में रहते हो गया था। गढ़वाल से किसी के आने में बहुत मुश्किल थी, इसलिए चंद्र सिंह ने अपने को युक्त प्रदेश के किसी जेल में भेजने के लिए दरखास्त दी। सरकार ने उसे नामंजूर कर दिया। चंद्र सिंह की पत्नी भागीरथी देवी ने भी सरहद की सरकार के पास दरखास्त दी। सरहद के बड़े बड़े लोगों ने सिफारिश की कि चंद्र सिंह को युक्त प्रदेश में भेज दिया जाए। टोंक के नवाब, डेरा इस्माइल खां के नवाब, सूबा सरहद के एडवोकेट जनरल श्री नारायण सिंह ने चंद्र सिंह के बारे में सरकार को लिखा। इतने प्रभावशाली लोगों की बातों को इनकार करना मुश्किल था, इसलिए सरहद की सरकार ने हुक्म दिया कि यदि कैदी का चाल चलन अच्छा रहे तो एक साल के बाद उसे उसकी बाकी दरखास्त के अनुसार युक्त प्रदेश में भेज दिया जाए।
डेरा इस्माइल खान में पठानों के साथ रहते चंद्र सिंह को कोई तकलीफ नहीं थी। वह अब उन्हें अपना भाई समझते थे और इस हर तरह की मदद से करने के लिए तैयार रहते थे। साथ रहते रहते अब वह कुछ पश्तो भी बोलने लगे थे। पहनने के लिए चप्पल, कपड़ा धोने का साबुन, नहाने का साबुन और भी जिस चीज़ की ज़रूरत पड़ती पठान उन्हें दिया करते। वह हर तरह उनके साथ अपना स्नेह प्रकट करना चाहते थे। एक दिन एक कोहाटी कैदी ने बात करते करते कहा, भाई चंद्र सिंह, आप मोटे तगड़े तो खूब हो, मगर पैर बड़े छोटे छोटे हैं। ज़रा ज़मीन पर अपने पैर का निशान बना दो तो। उसने ज़मीन पर अपने पैर का निशान बना दिया। उसके पास चंद्र सिंह ने अपने पैर का निशान बना दिया। उसने अपनी उंगलियों से चंद्र सिंह के पैर के निशान को नाप लिया। इसके बारहवें दिन चंद्र सिंह के नाम एक जोड़ा चप्पल, नहाने के साबुन की चार टिक्कियों का पार्सल आया। उनको बड़ा आश्चर्य हुआ। कोहाट में उनका कौन ऐसा दोस्त था जिनके, जिसने यह पार्सल भेजा। पीछे मालूम हुआ कि उस कोहाटी पठान भाई ने इसे भेजा था। सूबा सरहद में वह अपना दूसरा घर बना चुके थे, लेकिन अपने घर वालों का भी उन्हें ख्याल रखना रखना था। बीवी बच्चे और संबंधी मिलने की बड़ी इच्छा रखते थे, इसलिए वह अपने प्रदेश में आना चाहते थे। पठान कांग्रेसी कैदी आ गए थे। बन्नू जिले के हाथी खेल में अयूब खान नाम के एक खान थे। उनके यहाँ कांग्रेस की सभा हुई, जिस पर पुलिस ने गोली चलाई। गुस्से में आकर लोगों ने एक अंग्रेज का सिर काट दिया। इसी मामले में सरकार ने नब्बे आदमियों को जेल भेज दिया था। उनमें चार बड़े बड़े नेता अयूब खां, शेर मोहम्मद खां, पीर बदन और मीर मोहम्मद भी थे। दूसरे भी कितने ही कांग्रेसी पठान को आतंकवाद का झूठा इल्ज़ाम लगाकर जेल भेज दिया गया था। चंद्र सिंह को भी बैरक में उन्हीं के साथ रखा गया था। सभी राजनीतिक बंदी इस बात को जानने के लिए बड़े उत्सुक थे कि बाहर क्या हो रहा है। बाहर से अखबार किसी तरह मंगाया जा सकता था, लेकिन किसी के पास एक पैसा भी नहीं था। चंद्र सिंह के ससुर अक्टूबर 1930 में उनसे मिलने के लिए दोबारा आए। उस वक्त उन्होंने बाहर एक जेल वार्डर के पास बारह रुपया जमा कर दिया था। जेल की रीति के अनुसार ऐसा चुपचाप रुपए में एक तिहाई वार्डर का होता था, अर्थात चंद्र सिंह आठ रुपया ही अपने लिए इस्तेमाल कर सकते थे। जेल में लुक छिप कर बाहर से चीज़ मंगाने को बदमाशी कहा जाता था। जो वार्डर कैदी के संबंधी से रुपया लेता, वही चीज़ों को लाकर देता था। कैदी के लिए मिले रुपये का तिहाई उसी वक्त वार्डर का हो जाता और बदमाशी मांगने पर वह आधा ही रह जाता, अर्थात दो रुपया वार्डर पर एक बदमाशी लाता और अपने पास एक रख लेता। चंद्र सिंह ने अपने आठ रुपए की बदमाशी में चार रुपए के अखबार मंगवाए। इसके बाद चंद्र सिंह ने अपने पिता को बीस रुपया भेजने के लिए लिखा। पिता ने बीस रुपये का मनी ऑर्डर लाली राम डडरावाला के पास भेज दिया। उसने दो रुपया अपनी ओर से मिलाकर बाईस रुपया एक वार्डर के पास भेज दिया, जिसमें से छः रुपया वार्डर ने लिया। सोलह रुपये से चंद्र सिंह ने अखबार मंगाना शुरू किया। 1931 में गांधी इरविन समझौता हुआ, जिसके अनुसार जेलों से कांग्रेसी बंदी मुक्त कर दिए गए थे। डेरा इस्माइल खां के जेल में जब चंद्र सिंह और अयूब खां के लोग रह गए, डेरा इस्माइल खां के डिप्टी कमिश्नर ने इसी समय जेल में आकर सुपरिटेंडेंट से कहा, गढ़वाली कैदी चंद्र सिंह अगर रिहाई चाहता है तो सरकार से माफ़ी की दरखास्त दे, मैं उसकी सिफारिश कर दूंगा। सुपरिटेंडेंट ने स्वयं एक दरखास्त चंद्र सिंह को लिख ऑफिस में बुलाकर कहा, चंद्र सिंह, मैं आपकी रिहाई की कोशिश कर रहा हूँ, आप इस दरखास्त पर दस्तखत कर दीजिए। चंद्र सिंह ने कहा, इसमें आपने क्या लिखा है? सुपरिटेंडेंट ने पढ़कर सुनाया। उसमें यही लिखा था कि गांधी इरविन समझौते के अनुसार सारे कांग्रेसी कैदी छोड़े गए हैं। मैं भी अहिंसक कैदी हूँ, मैं आइंदा ऐसा कसूर नहीं करूँगा, इसलिए मेरा कसूर माफ़ करके मुझे रिहा कर दिया जाए। चंद्र सिंह ने पूछा, आपको किसने कहा कि मैं माफ़ी मांगकर रिहा होना चाहता हूँ? डिप्टी कमिश्नर कह गए हैं। मैं आप और डिप्टी कमिश्नर साहब के कहने पर ऐसी नीचता नहीं कर सकता। मैं सौ साल भी इस तरह की रिहाई नहीं मानूंगा। कुछ दिनों बाद डिप्टी कमिश्नर जेल में देखने आया। फाटक के भीतर घुसते ही उन्होंने कहा, चंद्र सिंह को देखना चाहता हूँ, वह कहाँ है? चंद्र सिंह को लाए जाने पर उसने पूछा, कैसे हो? बहुत अच्छा हूँ। देखो जवान, कैसे अच्छे पलटन का नाम तुमने बदनाम कराया। जब तक अंग्रेज रहेंगे तब तक तुम्हारा नाम उनकी काली किताब में रहेगा। चंद्र सिंह ने जवाब दिया, जनाब, अगर मेरा नाम अंग्रेज़ों की काली किताब में रहेगा तो वह हिंदुस्तानियों की सुनहरी किताब में भी रहेगा। साहब, हमारी पलटन ने अंग्रेज़ सरकार के लिए इतनी लड़ाइयाँ लड़ी, खून पसीना एक किया, इस सब का फल अंग्रेज़ों ने यह चाहा कि हम पेशावर में अपने भाइयों पर गोली चलाएं। कौन ऐसा अधम होगा जो अपने ही भाइयों पर गोली चलाएगा? डिप्टी कमिश्नर ने कहा, क्या अब भी उसी बात पर डटे हो? क्या आप समझते हैं कि जेल में हथकड़ी बेड़ियों से मैं डर गया हूँ? याद रखें, मैं ही नहीं, कोई भी हिंदुस्तानी ऐसा नहीं करेगा, बल्कि आपके गोरे सिपाही भी हिंदुस्तान का नमक खाकर ऐसा करना नहीं चाहेंगे। मैं स्वयं काकुल छावनी में गोरे सिपाहियों को सरकार की को गाली देते सुना है। हाँ, यदि जर्मनी या किसी दूसरे देश से खतरा हो तो मैं इसी हालत में जर्मन तोपों के सामने खड़ा होने के लिए तैयार हूँ। अंग्रेज डिप्टी कमिश्नर को कोई जवाब नहीं सूझा। जब वह मुंह फेर कर चला गया तो चंद्र सिंह ने पूछा, आप यह जेल में किस हैसियत से आए हैं? मैं डिप्टी कमिश्नर हूँ। जाते वक्त उसने फिर कहा, जवान, अब भी तुम सरकार से माफ़ी मांग लो। चंद्र सिंह ने कहा, जनाब, अगर आप लोग मुझे बेकसूर समझते हैं तो छोड़ दें, माफ़ी मांगने के लिए तो मैं संसार में पैदा नहीं हुआ। एक दिन डेरा इस्माइल खां के डिप्टी कमिश्नर ने कुछ सवाल पूछने के लिए चंद्र सिंह के पास जेल में आए। चंद्र सिंह ने उनसे पूछा, क्या मैं यह जान सकता हूँ कि आप किस बारे में सवाल पूछना चाहते हैं? मैं सिर्फ उन्हीं सवालों को पूछना चाहता हूँ जिन्हें युक्त प्रदेश की सरकार ने पूछे हैं, और वह यह है। एक, आप लोगों ने मिस्टर मुकुंदीलाल बैरिस्टर को ही अपना वकील क्यों बनाया? उत्तर, क्योंकि वह गढ़वाली थे, हमारी पलटन के इतिहास को जानते थे और हमसे गढ़वाली भाषा में बातचीत कर सकते थे। दो, आप उन्हें पहले से भी जानते थे? उत्तर, हाँ, वह हमारे ज़िले के मशहूर आदमी हैं और कौंसिल में हमारे प्रतिनिधि हैं। तीन, आपने उनको कितनी फीस दी? उत्तर, सौ रुपया रोज़ के हिसाब से।
अठारह सौ रुपये उन्हें मिले होंगे। चार, आप लोगों ने यह रुपये अपने पास से दिए या कहीं और से? उत्तर, पलटन के सेविंग बैंक में हम लोगों के अपने रुपए जमा थे। पाँच, आपको विश्वास है कि मिस्टर मुकुंदी लाल ने ईमानदारी से काम किया? उत्तर, हमने उन पर पूरा विश्वास किया है और मैं यही कहूँगा कि उन्होंने ईमानदारी से काम किया। छः, क्या आपको विश्वास है कि मुकुंदी लाल सरकार से नहीं मिल गए? उत्तर, मैं अपने विश्वास पर अटल हूँ, बाकी के बारे में मैं क्या कह सकता हूँ। बैरिस्टर साहब के खिलाफ इस तरह के सवाल क्यों पूछे गए, इसके बारे में उन्हें पीछे मालूम हुआ कि किसी ने उनके खिलाफ पंफलेट छपवाया था जिसमें कहा गया था कि श्री मुकुंदी लाल ने गढ़वाली सैनिकों के साथ धोखा किया। पैम्पलेट के लेखक र स पंडित के खिलाफ अदालती कार्रवाई हुई और उन्हें डेढ़ साल की कैद काटनी पड़ी। उन दिनों जेल में कैदियों को बहुत सताया जाता था। अब्दुल गफूर और चंद्र प्रकाश क्वारंटीन के हाथे में रहते थे। चंद्र सिंह अस्पताल में बीमार पड़े थे। तीनों जनों ने कैदियों को समझाया। एक दिन सुबह कैदी कारखाने जा रहे थे। एक हज़ार कैदियों में प्रत्येक को एक छटाक गुड़ और दो छटाक चना दिया जा रहा था। जेलर और जेल के वार्डर वहीं खड़े थे। अस्पताल पास ही में था। इसी समय अब्दुल गफूर ने खड़े होकर आवाज़ दी, कोई चना गुड़ न ले। आज से सब लोग भूख हड़ताल करें, किसी अफसर से न लड़ें और न किसी के साथ गाली गलौज करें। सब लोग अपना काम ठीक ठाक करते जाएं। जब तक आपकी तकलीफें दूर न कर दी जाए तब तक रोटी लेने से इनकार कर दें।